नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं वारिस खान और हमारे कार्यक्रम नेताजी हाजिर हो में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं खरगोन शहर में चल रहे नगरीय निकाय चुनाव को लेकर एक बड़ी बहस के लिए, जिसमें भाजपा, कांग्रेस, निर्दलीय पत्रकार और समाज सेवियों को आमंत्रित किया गया है। हम बात करेंगे आज निर्दलियों को लेकर कि निर्दलीय क्या गणित बिगाड़ सकते हैं या निर्दलीय सरकार बना सकते हैं, भाजपा कांग्रेस कैमरे के सामने आने से क्यों कतरा रही है और शहर के मुद्दे और किन किन बातों को लेकर शहर में चुनाव को लेकर कार्य करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे भाजपा के परसराम जी चौहान से। परसराम जी, बताइए कि बीजेपी क्या नया मैनिफेस्टो लेकर इस बार आएगी नगर पालिका चुनाव में?
बीजेपी की पिछली बार जो हमारी परिषद थी, बहुत सारे ऐसे काम हुए हैं जो नगर का सौंदर्यीकरण को ले लो, जल व्यवस्था के बारे में बड़ी बड़ी योजनाएं चल रही है। अगले चुनाव में हम विकास की बात को लेकर ही नगर निकाय के चुनाव में उतरी है भारतीय जनता पार्टी। प्रदेश में हमारी सरकार है, सरकार के माध्यम से हमारी नगर परिषद बनेगी। तो यहाँ जो जो अभी तक काम हुए और जो काम चल रहे हैं उन कामों को हम आगे बढ़ाएंगे। ट्रांसपोर्ट नगर एक हमारी बहुत पुरानी है, उस पर काम करेंगे। जल आवर्धन योजना का जो काम चल रहा है पानी के बारे में, वो उसकी योजना को आगे बढ़ाएंगे। नगर के सौंदर्यीकरण में जो चौराहे जो है भारतीय संस्कृति के अनुरूप उन चौराहों को विकसित करना और आम जन की जो भी समस्या है, छोटी छोटी समस्याओं के लिए नगर पालिका परिषद बनने के बाद हम उसकी समस्याओं का हल करेंगे।
रंजीत जी, आपसे पूछना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी अभी ग्राउंड पे काम कर रही है, हम भी ग्राउंड में जा रहे हैं, पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के सभी बड़े नेता कैमरे के सामने में आने में कतरा रहे हैं। कोई कह रहा है कि आगे संगठन ने मना किया है, कोई कह रहा है समय नहीं है। और जब हमने संगठन के बड़े नेताओं से बात की तो उनका कहना है कि हमने किसी को मना नहीं किया। तो क्या कारण लगता है, क्या निर्दलियों के वजह से?
नहीं, मेरे को नहीं लगता कोई भाजपा का नेता सामने आने से कतरा रहा हो। भारतीय जनता पार्टी दो हम वरिष्ठ नेता, दोनों पूर्व जिला अध्यक्ष, मैं कोऑपरेटिव बैंक का अध्यक्ष भी रहा हूँ, और भाजपा के बंधु का किसी प्रकार से कोई ऐसा काम भाजपा ने नहीं किया जिस कारण पीछे कैमरे के पीछे छुपना पड़े हमको। और हम अपने मुंह छुपा काम नहीं करते, मुंह उठाकर सर उठा के काम करने वाली भाजपा है। पूरे देश को विश्व के सामने खड़ा करने वाली भाजपा है। पूरे विश्व में भाजपा के माध्यम से इस देश को एक ताकतवर देश के रूप में खड़े करने वाली भाजपा है। भाजपा का बंधु क्यों चेहरा छिपाएगा, क्यों पीछे हटेगा? और हम अपने काम के लेकर जाते हैं, और काम जब जो हमारा नारा है नरेंद्र मोदी का, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास और सबका विकास प्रयास, सबके प्रयास के माध्यम से सबका विकास करेंगे और सबके प्रयास के साथ में सबका विकास करेंगे। और ये देश एक मजबूत देश बने, उसमें नगर पालिका का जो बहुत बड़ा चुनाव जो होने वाला है, जिसके माध्यम से नगर सरकार बनने वाली है, उस नगर सरकार में भाजपा के माध्यम से जितना ताकत से काम हुए हैं, और एक नगर को मैं सोचता हूँ कि एक आमूलचूल परिवर्तन कर दिया नगर का हमने। एक ऐसा नगर जिसकी 2017 में पूरे देश में नंबर 1 पे आया था, और फिर अभी 2-3 साल से जो जल आवर्धन योजनाएं और ये चल रही हैं, इस कारण थोड़ी तकलीफ है, पर बहुत बड़ा जब बहुत बड़ी विकास को प्रयास करते हैं तो थोड़ी तकलीफ आती है, पर ये नगर एक दमदार नगर के रूप में खड़ा होगा, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को भाव को लेकर खड़ा होगा और एक ऐसा नगर खड़ा करेंगे जिसके लिए जिसकी आंखों में वास्तव में सपना देखते हैं, वो सब योजनाएं हम बहुत बड़ा फ्लाईओवर बनाकर इस नगर को एक नई सौगात देने की भी और हमारी इच्छा है, वो सब इच्छाओं को पूर्ति करेंगे।
फ्लाईओवर और रेल और ये तो सब सपने हम बचपन से देखते आ रहे हैं, मगर फ्लाईओवर का सपना भी रेल जैसा ही हो चुका है।
नहीं, रेल के मामले में नहीं, रेल नहीं, ये तो देखो फ्लाईओवर का पहली बार बात हुई है।
अभी पिछले 10 सालों से लगातार बात चल रही है।
जिस तरह की नगर की जनसंख्या बढ़ी है, जिस तरह का रोडों पर दबाव बना है, उसको लेकर हमारा विचार है कि आने वाले समय में हम इस तरह के प्रस्ताव को, अब चूंकि देश भर में फ्लाईओवर का बहुत बड़ा जाल बिछा है और नरेंद्र नितिन गडकरी जो हैं वो इस काम के लिए हमारे साथ खड़े हैं और उन्होंने कहा कि आप जैसे ही आप इस पूरे प्रस्ताव को नगर पालिका बन के लाएंगे हम तुरंत इसको मंजूरी दूंगा। और आज ये 150-150 किलोमीटर सड़क एक दिन में बन रही है, रिकॉर्ड बना है इस देश के अंदर, एक दिन में 175 किलोमीटर सड़क मैंने ये कोई छोटी छोटी बात नहीं साहब। मैंने आप पुराने इतिहास देख लें तो मैं सोचता हूँ कि आपको लगेगा कि क्या ये देश था, ये देश है। अब पूरा विश्व कहता है इस भारत को, इस भारत को बनाने वाली भाजपा है, इस भारत को ताकतवर बनाने।
अभी हम बात नगर निकाय चुनाव कर रहे हैं, आप मोदी जी की बात ना कर रहे हो, मोदी जी की बात कौन देश की बात नहीं कर रहे, बात अगर नगर निकाय कर रहे हैं कि खरगोन शहर में अपन क्या काम करेंगे।
हाँ, नगर निकाय नगर मैं देखिए मोदी जी को नहीं लाएंगे, आखिर पूरी योजनाएं जो आती कहाँ जाएंगी? ज़मीन पर। ज़मीन पर सरकार हमारी नहीं होगी, नगर सरकार नहीं हमारी होगी, तो ये योजनाओं को इम्प्लीमेंट करने वाली बॉडी हमारे हाथ में होगी, पार्टी के हाथ में होगी, पार्टी के लोग बैठेंगे तो वो योजनाओं को ठीक प्रकार से क्रियान्वित कर पाएंगे, गरीब को उसका हक पहुँचा पाएंगे। मकान बनाने के जो काम चल रहा है, पहली बार इस नगर में 2000 से ऊपर मकान नगर में बने, मैं सोचता हूँ 2000 तो और कम और उससे ज़्यादा, इतनी बड़ी 1800 मकान अकेले रहीमपुरा अकेले में 1800 मकान बने एक वार्ड में। इतना बड़ा काम किसी सरकार ने कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं होगा, किया भी नहीं होगा, इतना काम किया है। और आप सोचते नरेंद्र मोदी, आखिर देश की सरकार, प्रदेश सरकार ये योजनाएं बनाएंगी, इम्प्लीमेंट तो नगर सरकार करेगी ना। तो नगर सरकार में केंद्र सरकार की भूमिका को निर्वाह करने वाली, उसकी ताकत को आगे बढ़ाने वाले लोग बैठेंगे तो वो काम कर पाएंगे। अगर कोई और लोग बैठ गए तो वो स्वाभाविक उसको मीन मक निकालने के अलावा कोई काम नहीं करेंगे। और जनता समझती है, मुझे लगता है, मैं जा रहा हूँ अभी वार्ड वार्ड में गए हम लोग, जनता पूरी ताकत समझ रही है और जनता पूरे न्याय के साथ, और मुझे विश्वास है कि एक ऐसा आंखें खुल जाएंगी लोगों की, ऐसा परिणाम निकलेगा।
चलिए अब हम बात करेंगे कांग्रेस के दीपक सोनी जी से। दीपक सोनी जी, बताइए कि कांग्रेस क्या मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रही है? जैसे रंजीत जी ने बताया कि वो फ्लाईओवर को लेकर काम करेंगे, नगर में सुंदरीकरण को लेकर काम करेंगे, कांग्रेस की क्या तैयारियां हैं?
देखिए क्या है, कांग्रेस तो अपने तैयारी पूर्ण रूप से कर रही है, लेकिन पिछले 3 परिषद से जो भाजपा यहाँ पर शहर में बैठी हुई थी नगर पालिका में, और पिछले 15 साल पहले जो स्थिति थी आज वही की वही स्थिति खरगोन शहर की है। जिस तरह का डेवलपमेंट भाजपा ने करना चाहिए था, परिषद ने करना चाहिए था, वो नहीं कर पा रहे हैं। और निश्चित रूप से इस बार कांग्रेस की परिषद बन रही है और बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो शहर में जनता के साथ उन्होंने किए थे, जैसे कुंदा नदी में नाव चलाने वाली जो बात थी, वो आज देख सकते हो कि पूरे पत्थरों के ऊपर पूरी कुंदा नदी बैठी हुई है। और इस तरह से देखा जाए तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के पास अभी बहुत कुछ करने का है और निश्चित रूप से इस बार परिषद बनती है, सारे काम करेगी।
आपको लग रहा है इस बार परिषद बनेगी? क्योंकि आपके जो बड़े 7 वार्ड 8 वार्ड जो होते हैं जिसमें हर बार कांग्रेस के प्रतिनिधि चुन के आते हैं, उन सब में निर्दलियों ने कब्जा कर रहा है।
निर्दलीय से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कांग्रेस ने जो उम्मीदवार चुने हैं वो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं अच्छी जीत के साथ आ रहे हैं और इस बार परिषद कांग्रेस की बन रही है।
दिलीप जी, आप बताएं कि क्या तैयारी कर रहे हैं जैसे निर्दलियों को लेकर, और अभी भारतीय जनता पार्टी के 15 साल के कार्य, भारतीय जनता पार्टी ताल ठोक कर कह रही है कि हमने सबसे ज़्यादा विकास किया, विकास की गंगा बहा दी हमने खरगोन शहर के अंदर।
उसके संबंध में तो कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। पूरे खरगोन शहर का एक एक नागरिक देख रहा है कि भाजपा ने 15 साल में क्या विकास किया है। जरा सा पानी आता है कि रोडों की क्या हालत हो जाती है, नालियों की क्या हालत है। मूलभूत सुविधाओं से खरगोन का नागरिक वंचित है। और अगर कांग्रेस की परिषद बनती है तो सबसे पहली हमारी प्राथमिकता यही होगी कि हम नागरिकों को उनकी मूलभूत सुविधाएं मतलब उपलब्ध कराएं, प्रॉपर ड्रेनेज उपलब्ध कराएं, रोड कराएं, पानी की व्यवस्था कराएं, बिजली की सुचारू व्यवस्था कराएं। जरा सी हवा पानी चलती है, बिजली बंद हो जाती है। ये सब चीज़ें जो है भाजपा ने 15 साल में कुछ नहीं करा। अगर कुछ बात करते हैं तो वो मोदी जी के विकास गिनाने लग जाते हैं या प्रदेश की बात करने लग जाते हैं। आप मूल खरगोन की बात करी ना कि खरगोन में आपने क्या किया, और निश्चित तौर पे हम जीतेंगे और परिषद कांग्रेस की बनेगी।
ठीक है, अब हम बात करेंगे खरगोन के एक युवा बीजेपी के पूर्व नेता, मैं पूर्व इसलिए कहूँगा कि उन्होंने अपना इस्तीफा दे चुके हैं अभी बीजेपी से, और निर्दलीय चुनाव लड़ने का पूरा मन बनाया है और चुनाव लड़ रहे हैं और डटकर काम भी कर रहे हैं। बीजेपी की थोड़ी सी हालत ख़राब भी नज़र आ रही है, तो क्या लगता है आपको?
निश्चित तौर पर नगरीय निकाय को लेकर एक जो विज़न होना चाहिए था, उस विज़न पर काम न करते हुए बहुत सारे डाउट्स रहे। परिवारवाद और वंशवाद की भेंट चढ़ा खरगोन शहर भारतीय जनता पार्टी की ओर से, जिसको लेकर बहुत सारे लोगों ने इस्तीफे दिए या उन्हें निष्कासित किया गया। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए भी चिंतन का विषय है और उनके वरिष्ठ नेताओं ने यह सोचना चाहिए कि आखिर ऐसे क्या कारण बने कि खरगोन से 29 लोगों को आपको निष्कासित करना पड़ा जो 25-25, 30-30 सालों से काम कर रहे थे। आज परिवार की बात कर रहे हैं, वंशवाद की बात कर रहे हैं, खरगोन में ऐसे ऐसे लोगों को भारतीय जनता पार्टी ने,
नहीं, हमेशा भारतीय जनता पार्टी ने वंशवाद का विरोध ही किया, मगर आप ये आरोप लगा रहे हैं तो ये कहाँ तक सही है?
मैं शीर्ष नेतृत्व की बात करता हूं तो कहीं भी हम भारतीय जनता पार्टी हम कहते हैं कि अनुशासित पार्टी है और पूरे देश भर में हम अनुशासन के साथ काम कर रहे हैं, मगर खरगोन के अंदर जो वंशवाद की भेंट चढ़ा है उसको लेकर यहाँ पे जो स्थानीय लोगों ने विरोध किया, ये देखने में आया कि अपने अधिकारों के प्रति जो जागरूक थे उन्होंने पार्टियों से, दोनों दलों से इस्तीफे देकर कहीं ना कहीं निर्दलियों ने खरगोन शहर को एक नई दिशा और दशा देने का जो काम सोच के रखा है, कुछ विज़न तय किए हैं, उन विज़नों पर काम करेगी और शहर के विकास के लिए निर्दलियों की एक बहुत बड़ी भूमिका रहेगी इस क्षेत्र के अंदर।
क्या लगता है आपको, यदि निर्दलियों की संख्या ज़्यादा आ गई प्रत्याशियों की तो क्या सरकार बनाने का दावा करेंगे?
बिल्कुल करेंगे।
निश्चित तौर पर निर्दलीय बहुत अधिक मात्रा में जीत कर आएंगे और दोनों दलों से अधिक जीत कर आएंगे। और जिस तरह से बंदरबाट अभी तक हम देखते आए हैं कि यहाँ पर हुई है, उस बंदरबाट को हम धता बताते हुए निश्चित तौर पर निर्दलियों की विजय होगी और क्षेत्र में ये बताया जाएगा कि सिर्फ पार्टी के चिन्ह के आधार पर नहीं, व्यक्तित्व के आधार पर भी चुनाव जीते जाते हैं और व्यक्तिवादी और जो शहर के विकास में और जो शहर के हित में काम करेगा उसको जनता चुनती है। ये कोई देश के और प्रदेश के चुनाव नहीं है जिस पर पार्टी के सिंबल पर आप चुनाव जीत जाएंगे। चुनाव जीतने के लिए आपको ज़मीन पर लोगों के बीच में रहकर काम करना पड़ेगा और सिर्फ कार्यालय में बैठकर या एसी में बैठकर आप काम करने से चुनाव नहीं जीत सकते हैं।
तो ये थे रवि जायसवाल जी, जो तेज तर्रार भी हैं और हमेशा अपने वक्तव्य के लिए माने जाते हैं। और इसी तरह से अब हम बात करेंगे मुस्लिम समाज के समाज अध्यक्ष और कांग्रेस के पूर्व नेता अल्ताफ आजाद जी से, जिन्होंने कांग्रेस का दामन छोड़कर खुद निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया है और खुद के साथ में 5 उनके साथी जो है वो भी अलग अलग वार्डों से चुनाव निर्दलीय लड़ रहे हैं। तो हम बात करते हैं, अल्ताफ जी बताएं क्या कारण रहा कि आपने कांग्रेस का दामन छोड़कर निर्दलीय चुनाव लड़ा आपने?
असल में जो नीति होना चाहिए, यहाँ खरगोन शहर में कांग्रेस के 6 जनप्रतिनिधि हैं, 5 और 1 निर्दलीय। उन लोगों ने भी विकास की ओर कोई ध्यान नहीं दिया। सबसे पहले मैं बात करूंगा सत्ता पक्ष की। सत्ता पक्ष ने अभी तक, जैसे अभी मेरे आदरणीय रंजीत भाई और परशुराम जी मेरे सबसे परम आदरणीय हैं, उन्होंने कहा कि 2000 प्रधानमंत्री आवास में मकान बने और साथ में कहा रहीमपुरा में 1800 मकान बने। अब रहीमपुरा की पॉपुलेशन लगभग 20,000 नहीं है, जहाँ 1800 मकान सिर्फ प्रधानमंत्री आवास में बने। तो कहीं ना कहीं हमको गुमराह किया गया। इसी कारण मैंने मेरे नाम के खातिर, अल्ताफ आज़ाद के खातिर आज़ाद उम्मीदवार बनना पसंद करा। इसलिए कांग्रेस भी कहीं ना कहीं परिषद में, जैसे नर्मदा का जल कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में 4 साल पहले हमारे विधायक महोदय ने बोला बिल्कुल लाएंगे। बीजेपी ने अपने उसमें कहा ना तो ट्रांसपोर्ट नगर शहर को दे पाए, ना मैकेनिक नगर दे पाए। और अगर आज आप घूमेंगे शहर में भी 1-2 बरसात होने दो तो आपको खरगोन शहर ऐसा यानी गड्ढों का शहर, कीचड़ का शहर नजर आएगा। विकास है कहाँ? अगर आप कह रहे हैं प्रदेश में देश में विकास हुआ है, खरगोन में क्यों नहीं हुआ?
आप भी पार्षद रहे, आपने भी कितना विकास का कार्य किया, आपको भी मौका मिला होगा कार्य करने के लिए।
यानी मेरा आप विकास जाके देखेंगे तो लगभग मैंने 25 सड़कें बनवाई है ना, और लगभग 100 पोल मेरे वार्ड में गड़वाए, लगभग पाइपलाइन डलवाई। बाकी उस विकास को विनाश करने में कहीं ना कहीं ऊपर के बड़े बड़े जिनको कहते हैं महाशक्तियों के ठेकेदारों ने आके छलनी छलनी कर दिया। वो विकास आज दिखाई नहीं दे रहा। और उस विकास के लिए इतनी बार कलेक्ट्रेट ने इसने वो करा, शोकाज नोटिस, FIR करवाओ, बाकी कार्रवाई क्या हो रही? इसलिए कि बड़े मगरमच्छ बड़ी ऊपर से आए हुए पूरे शहर को छलनी कर रहे हैं। और मेरा फिर से ये कहना है कि कांग्रेस और भाजपा दोनों कुछ मुद्दों पे, यानी जिसको कहते हैं ना अपन की मंच पे अलग अलग हैं और लंच पर एक है, उसकी वजह ये है कि शहर हित के लिए कभी भी दोनों द्वारा मेन प्रयास नहीं किया गया जिससे कि जनहित के लिए कोई कार्य हो। उसी जनहित के लिए हमने इस बार जो जो शहर हित का सोचते हैं, हमने पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ के निर्दलीय, और अब की बार निर्दलीय की सरकार बन कर रहेगी। मैं आपसे को आश्वासन, यहाँ कांग्रेस और भाजपा दोनों के लोग हैं, ये दोनों लोग हमारे पीछे खड़े रहेंगे, हमको समर्थन देने के लिए खड़े रहेंगे।
अब आपके समर्थन में तो क्या आप मतलब दूसरी पार्टी के जो निर्दलीय उम्मीदवार जो बीजेपी से टूटे हुए निर्दलीय है, क्या उनका साथ भी लोगे?
सभी का निर्दलीय आज आ क्यों रहे? ये रवि जी मेरे भाई चुनाव लड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं पार्टी की नीतिगत उनके कारण ये चुनाव लड़ना है। तो अब जब चुनाव लड़ना है तो ऐसा थोड़ी कि बाद में ये निर्दलियों के साथ खड़े रहेंगे, हम इनके साथ हैं, ये हमारे साथ हैं, और दोनों पार्टियां हमारा रास्ता देखेगी।
मतलब आज ये मंच साहब कहना चाहते हो कि चुनाव के बाद आप किसी पार्टी को वापस ज्वाइन नहीं करोगे, कि सपोर्ट नहीं करोगे किसी को?
नहीं, कैसा ज्वाइन करेंगे, कौन करेगा? हाँ, जहाँ शहर हित का मुद्दा रहेगा, अगर हमको लग रहा है कि ये इशू पे काम करना और इसमें इनकी मदद की ज़रूरत है, हम मदद लेंगे या हम मदद देंगे। कोई भी पार्टी हो, हमको शहर हित के लिए, शहर के लिए कहीं भी जाना पड़ा, किसी भी स्तर तक जाना पड़ा। आप मेरा कार्यकाल उठा के देखिए कि मैं विपक्ष का पार्षद होने के बावजूद मैंने लड़ाई लड़ के बहुत से वार्डों में काम भी करवाया। बाकी कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष एक अफसरशाही के सामने नतमस्तक था, उसके बावजूद हम लोगों ने लड़ के कहीं ना कहीं प्रयास करे। बाकी जो सत्ता पक्ष का जिस हिसाब से एक वो होना था अंकुश उस पर, वो नहीं था एकदम नगर पालिका। और अच्छा, पिछले 2-3 साल में तो सत्ता पक्ष के हाथ में थी, नरक पालिका क्यों बन गई? आप अगर देखेंगे कि पिछली परिषद और अभी ये 3 साल का जो प्रशासक वाला कार्यकाल, ये पूरी तरह नगर पालिका नहीं रही है, नरक पालिका रही। कहीं ना कहीं हमारे पूर्व लोग और हमारे प्रयासों से नरक पालिका को हमने नगर पालिका बनाने का प्रयास किया था, साल 2 साल सफल भी रहे, आज पुनः वो नरक पालिका बन चुकी है।
अब हम बात करेंगे खरगोन शहर के वरिष्ठ पत्रकार आशुतोष पुरोहित जी से, जो हर दिन अपने अलग अलग वार्ड में जाते हैं, पूरे शहर को अच्छे से जानते हैं, बीजेपी कांग्रेस सब पे अच्छा सा मंथन हुआ है। अब हम बात करेंगे आशु जी, क्या बताइए कैसे खरगोन शहर के अंदर चुनाव को लेकर कार्य किया जाएगा? बीजेपी कांग्रेस अपने ताल ठोक रही है, निर्दलीय कह रहे हैं हम सरकार बनाएंगे, शहर के मुद्दों की कोई बात नहीं कर रहा है, कांग्रेस अपनी बात कर रही है, बीजेपी मोदी जी की बात करती है। तो आपका क्या विचार है, क्या होना चाहिए, कैसा होना चाहिए?
वारिस जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो चुनाव है शहर हित का चुनाव है, सबसे छोटा चुनाव है और छोटे चुनाव जो रहता है वो विकास के लिए, मूलभूत सुविधाओं के लिए चुनाव होता है। और जिस प्रकार अभी जो माहौल बना है और जिस प्रकार से टिकट वितरण हुआ है, वार्डों में कांग्रेस और भाजपा ने प्रत्याशी तय किए हैं, उसके बाद जो बागी हुए हैं, कुछ निर्दलीय भी चुनाव मैदान में आए, तो कुल मिलाकर खरगोन का जो चुनाव काफ़ी रोचक हो गया। आज के जो हालात हैं, आज के हालात में कोई कह नहीं सकता किसकी परिषद बनेगी, क्योंकि निर्दलीय भी जीत के आएंगे हमारे शहर में। और जहाँ तक कांग्रेस और भाजपा का सवाल है, दोनों विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ रही हैं और विकास इस शहर का, विकास की बात की जाए तो काम हुए हैं, लेकिन आज भी धूल का मुद्दा है, आज भी नाली का मुद्दा है, आज भी सड़क का मुद्दा है। तो ये सब मुद्दों को देखेंगे लोग। और विशेष रूप से ये जो छोटा चुनाव है, ये विधानसभा लोकसभा चुनाव नहीं है कि इसमें पार्टी आदमी देखेगा, इसमें व्यक्तित्व भी देखेगा। तो जो लोग चुनाव मैदान में उतरे हैं उसमें व्यक्तित्व भी सामने आएगा कि भाई कौन सा व्यक्तित्व कैसा है, उसको भी चयन किया जा सकता। तो अभी फ़िलहाल में तो ये नहीं कहा जा सकता किसकी परिषद बनेगी, लेकिन ये जो चुनाव हो रहा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण चुनाव है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से आमजन से ये अपील करूंगा कि वो अच्छे लोगों को चुन के भेजें, जिससे अच्छी परिषद बने, शहर का विकास हो, ख़ास रूप से मूलभूत जो सुविधा है वो लोगों को मिले। मेरा ये अपील भी लोगों से है।
क्या लगता है आपको कि निर्दलीय इस बार गणित बिगाड़ेंगे?
अभी जो जिस प्रकार से प्रचार चल रहा है तो निर्दलियों की भूमिका अहम रहेगी। ये बाकी चीज़ तो 13 जुलाई के बाद जब यह मतगणना होगी जब भी पता लगेगा, लेकिन जिस प्रकार से इस बार निर्दलीय और विशेष रूप से पार्टियों से बागी होके, जैसे अब हमारे बाजू में ही दोनों साथी खड़े हैं, दोनों कर्मठ कार्यकर्ता थे, दोनों अपने अपने दल के अच्छे बड़े पदाधिकारी थे, एक समाज प्रमुख भी था, दूसरा भी अपने हिसाब से, अब दोनों चुनाव मैदान में उतरे हैं। तो इनने कहीं ना कहीं समाज को या शहर को संदेश भी दे रहे हैं कि दोनों पार्टियों ने लोगों के साथ क्या व्यवहार किया है, वो भी जनता के सामने है। तो अभी फ़िलहाल में कुछ भी कहा जाना जल्दबाजी होगा और निर्दलीय निश्चित ही इस बार जो है आने वाली जो परिषद बनेगी उसमें निर्दलीय की भूमिका अहम रहेगी।
ठीक है, अब हम बात करेंगे खरगोन के एक और वरिष्ठ पत्रकार उमेश रेवलिया जी, जो हमारे नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में हमेशा एक विशेषज्ञ के रूप में रहे और उनके कहे हुए बातों को बहुत से कमेंट्स भी आए हमारे पास, उनके सभी सवाल सभी बातों को लेकर सभी लोगों ने सराहा है। अब हम उनसे बात करेंगे। उमेश जी, बताएं कि आपका फिलहाल परिदृश्य क्या बोल रहा है कि कैसा रहेगा खरगोन शहर का गणित?
देखिए वारीस जी, निश्चित रूप से इस बार निर्दलीय खेल बिगाड़ेंगे और जो नाराज़गी जिस तरह की गुटबाजी अगर कही जाए तो भाजपा में भी है और कांग्रेस में भी है। दोनों ही दलों में असंतोष है, दोनों ही दलों में गुटबाजी को लेकर नाराज़गी भी है और इस बात को लेकर ये भी है कि विकास की अगर हम बात करें तो विकास जिस तरह से होना चाहिए था वो पिछले 7 सालों में तो अभी उतना दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ये ज़रूर है कि अभी कुछ दिनों पहले से ही रोड बनना शुरू हो गई है, डामरीकरण अभी बस स्टैंड के पास हो गया है, कुछ रोडें अभी ठीक की जा रही है। हो सकता है कि ये सत्ता पक्ष को कोई लाभ लेना हो इसलिए सड़क ठीक की जा रही है, लेकिन ये बात सही है कि सीवरेज की लाइन को लेकर जो गड्ढे जिस तरह से है, शहर पूरा खुदा पड़ा हुआ है और जो प्रशासनिक अभी फेरबदल हुआ है उससे सुधार तो हो रहा है, लेकिन जिस गति से होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। निर्दलीय इस बार खेल बिगाड़ेंगे, लेकिन लोगों को ये भी सोचना चाहिए कि हम किन लोगों का चयन कर रहे हैं। हमें चयन ऐसे लोगों का ही करना चाहिए जो स्वच्छ छवि वाले हों, जो शहर हित में बात करें, ना कि हम मोदी जी की बात करें ना ही सोनिया जी की बात करें। हमें अपने शहर की बात करनी है और शहर में किस तरह की समस्याएं हैं और कौन किस तरह से सक्रिय रहा है। अगर विपक्ष की बात करें तो कांग्रेस कभी इस तरह का विरोध नहीं कर पाई। मैं पहले भी रहा हूँ यहाँ पर, जब परिषद थी तब भी अल्ताफ भाई भी यहीं पर हैं, लेकिन कुछ लोग ही विरोध कर पाते थे। जब हमने देखा कि नगर पालिका में जो बात रखनी चाहिए थी शहर हित में, वो शहर में हित में बात नहीं रख पाते हैं। तो मेरी लोगों से यही कहना है कि ऐसे लोगों का चयन करें जो अपनी बात शहर हित में ठीक तरीके से सही मंच पर सही जगह रख पाए, ना कि कोई बिकाऊ हो। टिकाऊ व्यक्ति का चयन करें ताकि शहर विकास कर सके। और रही बात पिछले जो दंगों की, तो दंगों को लेकर भी लोगों में कहीं ना कहीं नाराज़गी है। जैसे निर्दलीय हैं, निर्दलियों से कांग्रेस को दो तरफा नुकसान है, क्योंकि असंतुष्ट तो हैं ही, लेकिन भाजपा ने तो मुस्लिमों को टिकट दिया नहीं, लेकिन कांग्रेस के साथ अगर मुस्लिम कहा जाता था कि मुस्लिम वोटर जो है वो कांग्रेस के साथ है, लेकिन वो यहाँ उनके साथ दिखाई नहीं दे रहा है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा।
तो इससे भारी फर्क पड़ने वाला है और अप्रत्याशित निर्णय सामने आएंगे।
अब हम बात करेंगे खरगोन शहर के एक और वरिष्ठ पत्रकार शशिकांत शर्मा जी से। शशि जी बताइए कि उमेश जी ने भी बताया अभी दंगों को लेकर बात भी की, बीजेपी कांग्रेस सबकी बात की, मगर आपका क्या व्यू है कि खरगोन शहर के अंदर क्या नया गणित ज्ञान होने वाला है?
देखिए, जिस प्रकार से खरगोन नगर पालिका में चुनाव हो रहे हैं तो यहाँ कुछ ऐसे वार्ड हैं जहाँ त्रिकोणीय संघर्ष जो है देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो है कुछ ऐसे वार्ड जिसमें दिखाई दे रहे हैं जहाँ पर निर्दलीय भी जो है दोनों पार्टियों को शिकस्त दे सकते हैं और कड़ा संघर्ष देखने को मिल रहा है। अगर विकास की बात की जाए तो बीते 3 साल में जो है यहाँ पे जिस प्रकार से विकास होना था खरगोन नगर पालिका में, वो विकास नहीं हो पाया। हालांकि जो पहले परिषद थी उसमें विकास ज़रूर हुआ है गली कॉलोनियों और मोहल्लों में, लेकिन अभी जब अगर देखी जाए तो 3 साल से जल आवर्धन योजना हो, सीवरेज की लाइन हो, उसके कारण जो है शहर में कई जगह गड्ढे खोदे गए। अब जो है अब नवागत कलेक्टर आए हैं और उसके बाद में जो है विकास, उन्होंने जो अल्टीमेटम दिया उसके बाद से काम दिखाई दे रहा है। लेकिन 13 तारीख के बाद में जब परिणाम आएंगे तो ये चौंकाने वाले परिणाम भी आ सकते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पर दोनों पार्टियों ने उम्मीदवारों को टिकट दिए हैं उससे असंतुष्ट जो है उसका खेल बिगाड़ सकते हैं और त्रिकोणीय संघर्ष भी इसमें देखने को मिल सकता है।
हम बात करेंगे जैन साहब से। बताइए जैन साहब, आप आम नागरिक होने के नाते क्या आपके मन में क्या रुझान है?
आम नागरिक होने के नाते अभी भाजपा और कांग्रेस के सभी प्रतिनिधि नेताओं ने अपनी अपनी विकास की बात करी कि इसमें नाली की प्रॉब्लम है, रोड की प्रॉब्लम, ये सब प्रॉब्लम है। बाकी मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज बच्चा शिक्षा के लिए यहाँ पे न कृषि का कॉलेज है, यहाँ पे ना मेडिकल का कॉलेज है, तो बच्चा यहाँ का 350 गांव खरगोन शहर के आसपास लगे हुए हैं और यहाँ के बच्चे पूना बॉम्बे पलायन करते हैं। कोई भी राजनीतिक दल इस विषय पे कोई नहीं बात करता। विकास विकास 70 साल से बिजली, सड़क, नाली, पानी के ऊपर बात करते हैं। तो मेरा यही प्रतिनिधियों से आग्रह है कि कम से कम कृषि कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज है, इस विषय पे भी बात की जाए और ऊपर शीर्ष नेतृत्व तक ये बात अपनी पहुँचाई जाए। बस मैं यही चाहता हूँ।
परशुराम जी, कभी आपने सभी को सुना, बीजेपी को भी सुना, आपने खुद ने कहा, कांग्रेस को भी सुना, निर्दलीय को सुना, वरिष्ठ पत्रकारों की राय भी रही, सबका निचोड़ निकल कर ये आया है कि नगर पालिका चुनाव में पिछले 15 साल की परिषद में कार्य तो हुआ है पर वैसा नहीं हो पाया जितना शहर में विकास होना था। कहीं ना कहीं आप देखिए शहर में धूल का मुद्दा आज भी है, नालियों की हालत ख़राब है, सीवरेज के लिए पूरा शहर खुदा पड़ा हुआ है। तो आपको क्या लगता है कि मतलब ये क्या काम हो पाएगा?
<clears throat> वारिस भाई, मध्यप्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और सरकार के द्वारा खरगोन नगर, अपन चुनाव की जब बात करें ना तो नगर विकास की नगर निकाय में यह सबसे महत्वपूर्ण बात होती है। आप 10 साल पहले खरगोन का देख लो और आज का शहर देख लो, आप आंखों पे जिसको पट्टी चढ़ी है उसको नहीं दिखाई देगा, वो बात अलग है। आज सड़कों की स्थिति, आप एक भी सड़क खरगोन नगर में ऐसी सड़क नहीं बची जिसमें आप गड्ढा बचा हो, मेन सड़क की बात कर रहा हूँ मैं। रहा सवाल, देखो आप सीवर योजना और अमृत योजना में जो काम चल रहा है बहुत बड़ा काम है।
नहीं, सड़कें तो सब खुदी हुई है शहर में, आप खुद देखिए।
उस योजना के पूर्णता पे हर वो योजना, उसमें जो जो रोड में नुकसान हुआ वो वापस वापस सब व्यवस्थित शहर हो गया है। दूसरा, आप विकास की बात करें तो खरगोन 10 साल का और आज का शहर में बहुत अंतर आ गया है। कभी आपने मेट्रोपॉलिटन सिटी की देखी है, उसी हिसाब से खरगोन शहर दिखता है हमारा।
निर्दलीय पार्षद अल्ताफ आजाद ने आरोप लगाया है कि आपने जो भी कहा 1800 आवास योजना का, वो कहीं ना कहीं आप जनता को।
ये रिकॉर्ड पे है, प्रधानमंत्री आवास खरगोन शहर में कितने बने ये रिकॉर्ड नगर पालिका में, अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो एक एक वार्ड में 1500 मोहन, वो जो रहीमपुरा है ना वार्ड, सबसे ज़्यादा वहाँ बने, हमारा ये कहना है। और कम से कम 5 से 6 हज़ार पूरे शहर में आप खुद देख लो, आप बड़ी बड़ी आपको शिमला रोड पे बिल्डिंगें दिख जाएगी, प्रधानमंत्री आवास में सब गरीब लोगों को आवास बहुत सारे मिले हैं। और दूसरी बहुत बड़ी चीज़ खरगोन शहर में और नई आयाम स्थापित होने वाला है, उसका कारण है कि प्रदेश सरकार हमारी है।
आवास योजना केंद्र सरकार की योजना है जिसमें नगर पालिका का सिर्फ केवल सेंशन करने का कार्य होता है।
हाँ,
आप शहर के विकास की बात करें, शहर में क्या विकास करेंगे आप?
शहर में बहुत सारा विकास होगा और ये जो पानी की समस्या जो शीघ्र ही 2 महीने 4 महीने में ख़त्म होने वाली है। नर्मदा का जो एक बहुत बड़ा ड्रिप इरिगेशन के माध्यम से शहर में पानी भी आने वाला है। और ये जो छोटी मोटी समस्या, ये समस्याएँ ये तो छोटी बनी रहेगी, पर उसके लिए एक सक्षम अगर बैठेगी सरकार हमारी नगर पालिका में तो ये मान के मान लीजिए, जब मुख्यमंत्री जी शहरी क्षेत्र के विकास के लिए 19,000 करोड़ की तो घोषणा कर रहे हैं। अभी हमारा जो मध्यप्रदेश का वो आया विकास का वो एक आया है संकल्प, उसमें इतने हज़ार करोड़ का पैसा यहाँ सब जगह आने वाला है और यही विकास होगा। और एक बात बता दूं आपको, खरगोन के चुनाव ऐतिहासिक चुनाव है, जो यहाँ की जनता है वो देख रही है कि कौन ने क्या करा है। और आप निर्दलीय की बात कर रहे हो, निर्दलीय की एक निर्दलीय आपको जीत के अगर आ जाएगा आपका खरगोन में तो आप बताना आपने निर्दलीय क्यों खड़े हो रहे हैं? भाई पार्टी ने जब चयन करा और जिसको नहीं अपनी स्वार्थ की पूर्ति वो निर्दलीय बन के चुनाव लड़ा।
निर्दलीयों का आरोप है, आपके भारतीय जनता पार्टी के निर्दलीय उम्मीदवार फिलहाल जो भी हैं रवि जायसवाल जी, उनका आरोप है कि आपके द्वारा परिवारवाद, वंशवाद की बात की गई, जबकि
देखिए ये जो टिकट वितरण हुआ ना, ये जो हुआ पार्टी ने बहुत सोच समझ के निर्णय लिया है, ऐसा भी नहीं है। टिकट वितरण में स्वाभाविक रूप से नाराज़गी होती है, ये है 4 अगर उम्मीदवार है तो उसमें एक को टिकट दिया जाएगा तो स्वाभाविक 3 लोग नाराज़ होंगे। पर नाराज़गी ये नहीं होना चाहिए कि पार्टी के खिलाफ आप चले जाओ।
तो क्या ऐसा क्या कारण रहा कि इतने पुराने कार्यकर्ता को पार्टी संभाल नहीं पाई?
अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाला आदमी ये सोचता है कि मैं पार्टी में अब मेरा खत्म हो गया। बाकी भारतीय जनता पार्टी ऐसे नहीं है, काम करने वालों की भारतीय जनता पार्टी अर्थ से नीचे से ऊपर कब क्या बना देती है, ये पार्टी में होता है भारतीय जनता पार्टी में। इसलिए हमारा ये भाजपा का जो जनाधार है खरगोन शहर में और जितने वार्डों में जितने जो हमारे वार्ड जो पिछले 22 थे ना, वो 22 से बढ़कर इस बार 24 वार्डों में हम जीतेंगे। और ये जो वातावरण आप जो कह रहे हैं ना, पत्रकारों ने जो बताया ना, ये वातावरण धीरे धीरे टिकट वितरण के बाद सब असंतोष खत्म हो रहा है। और आगे जाकर क्योंकि जनता समझ रही है कि अगर भाजपा की अगर नहीं बनी नगर पालिका तो ये विकास अवरुद्ध हो जाएगा खरगोन का, और ऐसे लोग बैठ जाएंगे जो खरगोन का नुकसान करेंगे। इसलिए जनता समझ रही है और ये 100% मान के चलिए कि हमारी भारतीय जनता पार्टी की 20 से 25 हमारे पार्षद जीत के आएंगे, ये 100% मान के चलिए।
निर्दलीय उम्मीदवार से बात करेंगे। रवि जी, परसराम जी कहना है कि आपने आपके पैर में कुल्हाड़ी मारी है, तो क्या ये बात सही है? क्या आपको पार्टी मना नहीं पाई या आपका मतलब ऐसा क्यों इतनी नाराजगी रही?
पैर पर कुल्हाड़ी मारने वाली तो बात ही नहीं है, अधिकारों की लड़ाई लड़ने वाली बात है। अधिकार की और स्वाभिमान की लड़ाई लड़ी है।
निश्चित तौर पर परसराम जी का कहना है कि हमने बहुत सोच समझ कर निर्णय लिया। अभी माननीय उमेश जी कह रहे थे कि ऐसे पार्षद चुनकर जाते हैं जो वहाँ पर शहर हित की तो बात ही नहीं कर पाते हैं। मैं जिस वार्ड से चुनाव लड़ रहा हूँ, पूरे वार्ड के अंदर मैं घूम रहा हूँ, एक भी सड़क नहीं है पूरे वार्ड के अंदर, एक सड़क, सिंगल सड़क नहीं है उस वार्ड के अंदर। ऐसे लोगों,
परसराम जी का कहना है कि पूरे शहर में आप देखिए, आपका चश्मा गलत पहने हुए आप।
हम गलत चश्मा पहने हो सकता है, मगर मैं ज़मीन पर रहकर काम करता हूँ। पिछले 22 सालों से मैं सिर्फ और सिर्फ ज़मीन पर रहकर कार्यकर्ताओं के हक की लड़ाई लड़ रहा हूँ। हिंदुत्व के लिए मैंने लड़ाई लड़ी, राष्ट्रहित के लिए मैंने लड़ाई लड़ी है और ज़मीन पर रहकर मैंने काम किया। एसी कमरे में बैठकर मैंने काम नहीं किया। जो मैं वहाँ से कह दूँ कि ऊपर से जो आ रहा है बहुत अच्छा हो रहा है, हरा ही हरा दिख रहा है, हम सावन के अंधे हो गए हैं और हमको सब हरा हरा दिख रहा है। इसलिए विकास की बात करने के मैं मानता हूँ कि ऊपर से बहुत अच्छा पैसा आता है, ऊपर से केंद्र सरकार सब भेज रही है, प्रदेश सरकार कर रही है, मगर उसका इम्प्लीमेंट हम नीचे नहीं करवा पा रहे। अधिकारियों के पर हमारी नकेल नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की कोई नकेल नहीं है। अधिकारी अपनी मनमर्जी से शासन कर रहे हैं, अपनी मनमर्जी से प्रशासन चला रहे हैं। अधिकारी को यहाँ के नेता फ़ोन करते हैं, अधिकारी कहता है हमारा मन में होगा तो हम देख लेंगे, कर लेंगे, क्या करना है हम हमारे हिसाब से करेंगे। तो इस तरह के जो नेतृत्व है उस नेतृत्व को हमने धत्ता बताया। आपने कहा कि हमने बहुत सोच समझ कर टिकट दिए, आपने 12 ऐसे लोगों को टिकट दिए हैं जिनके भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता भी नहीं है। आपने क्या सोचा, किस कार्यकर्ता के बारे में सोचा? परिवारवाद कह रहे हैं आप कि हमने परिवारवाद नहीं चलाया, क्यों? अब गिनाऊंगा मैं, उंगलियों पर गिना सकता हूं कि कितने परिवार में आपने टिकट दिए हैं जो भारतीय जनता पार्टी के जिन लोगों ने कार्यालय नहीं देखे उन लोगों को आपने भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार बना दिया। किस बेस पर आपने बनाया, आप ये तो बताएं। जनता के बीच में कैसे आप लेकर जा रहे हैं चेहरा कि साहब हमारा कार्यकर्ता, हमारा जो प्रत्याशी है वो बहुत अच्छा है। वो प्रत्याशी जो अपना परिचय नहीं दे सकता वो क्या जनता की आवाज़ वहाँ पर उठाएगा? ऐसे लोगों को आपने प्रत्याशी बनाया है जो आम जनता की बात कर तो खुद की बात नहीं कर पाएगा, आम जनता के अधिकारों की क्या वहाँ लड़ाई लड़ पाएगा। और मैं अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने के लिए उतरा हूँ, क्योंकि मैं अगर जनता की लड़ाई तब लड़ पाऊँगा जब मैं अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ पाऊँगा। अगर मैं अपने अधिकारों की लड़ाई नहीं लड़ सकता तो मुझे कोई हक नहीं है कि मैं जनता के अधिकारों की वहाँ लड़ाई लड़ने की बात करूँ। इसलिए अपने अधिकारों की बात है और स्वाभिमान की बात है, इसलिए मैं निर्दलीय होकर आया हूँ।
दिलीप जी, आप क्या कहना चाहेंगे कांग्रेस की तरफ से कि विकास के मुद्दों को लेकर परसराम जी ने भी कहा कि शहर में इतने सारे कार्य हुए हैं, कांग्रेस को दिखाई नहीं दे रहे हैं, निर्दलीय आरोप लगा रहे हैं, कार्य नहीं हुआ है, तो आप क्या कहना चाहेंगे इसके लिए?
अब मेरी बात का समर्थन तो भाई रवि ने भी किया, जो आज से 15 दिन पहले तक भाजपा के एक वरिष्ठ और जवाबदार नेता थे, वो खुद बात कह रहे हैं कि पैसा आता भी है तो अधिकारियों की मनमानी की वजह से नहीं हो पाता। तो प्रशासन में कहाँ भाजपा की मतलब पकड़ है और क्या काम किया है, ये तो स्वयं सिद्ध हो रहा है। मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है और शहर की जनता सब देख रही है कि कहाँ विकास हुआ है, कहाँ गड्ढों में से क्या निकलना पड़ता है, क्या है, सब शहर की जनता देख रही है। आज शहर में ट्रैफिक का इतना दबाव है, बाईपास की सख्त ज़रूरत है। पिछले 15 साल से केंद्र में <clears throat> मध्यप्रदेश में भाजपा की सरकार है, 8 साल से जो है केंद्र में भी सरकार है, 15 साल से नगरपालिका है। बाईपास के मुद्दे पे <clears throat> भाजपा की सरकार ने क्या किया, ट्रांसपोर्ट नगर के मुद्दे पे क्या किया? कुछ नहीं।
जो कुछ रूटीन का पैसा आता है, अगर आपने कहीं डेवलपमेंट किया है तो वो शहर का मूलभूत विकास नहीं है।
परशुराम जी का कहना है कि शहर में इतना कार्य किया है पर कांग्रेस दिखाई नहीं दे रहा है।
बता देना भैया कि कहाँ किया हुआ है।
परशुराम जी उनका कहना है कि
ये डिवाइडर थे पहले, कभी दिखते थे आपको? सुंदर दिखता था कभी ये शहर
खरगोन नगर का विस्तार।
पूरे प्रदेश भर में हो रहा है, देश भर में हो रहा है। ये पैसा जो केंद्र सरकार का आ रहा है उससे जो विकास हो रहा है। डिवाइडर कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है।
शहर के जनप्रतिनिधियों से क्या हुआ है?
डिवाइडर छोटे छोटे शहरों में आजकल लग गए हैं। डिवाइडर गिना रहे हैं, अब आप विकास की बात कर रहे हैं।
अमृत योजना में 200 करोड़ की योजना नगर में चल रही है।
डिवाइडर
ये योजना कोई ऐसे फ्री में आ रही है? सीवर योजना 173 करोड़ की सीवर योजना, गंदा पानी डक्ट बन गया आपका, किले मैदान से सड़कें बन गई, बाईपास के सब प्लान बन गए हैं,
सीवरेज योजना आपकी लगभग लगभग टेस्टिंग में फेल हो चुकी है।
पूरे
सीवरेज योजना टेस्टिंग में
नगर हाँ
शहर में फेल है टेस्टिंग में।
फेल हो चुकी है।
हाँ।
फेल टेस्टिंग कह रहा है।
ये केंद्रीय
क्या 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 कर रहे थे नेतृत्व वहां पर?
देखिए कहने देखिए आप यहाँ पर अल्ताफ भाई
गवर्नमेंट का पैसे की बर्बादी करी है इन्होंने। असल में ये अगर 200 करोड़ की योजना, आपको लगता 200 करोड़ रुपए इस शहर में लग गए, 173 करोड़ इनके द्वारा जो बताया गया उसमें लग चुके हैं। आज 400 करोड़ रुपए का काम आपको शहर में दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा। और दोनों योजनाएं ये कह रहे हैं अभी पूर्ण होने दो, 95% तो पूर्ण हो चुकी है, उसके बाद शहर में फेल है। तो ये किस विकास की बात कर रहे हैं? अभी मेरे परशुराम जी ने एक बात बोली कि आपको रोड में एक भी गड्ढा नहीं दिखेगा। असल में ये मेन रोड पे चल के जो चेहरे को संवार दिया गया, अगर गलियों में जाएं तो मेरा ये मानना है, अगर मेरे साथ अभी आप मीडिया के साथ ही चलें, मैं 500 गलियाँ बताऊं जो चलनी है, एक गली नहीं 500 गली। अगर ये कह रहे हैं विकास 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 कहाँ है? इन्होंने अभी क्या करा है, बरसात में डामर, रातम रात डामर, बरसात का डामर कब, रात का डामर कब, ये रोड को अभी ये दो बरसात नहीं होगी ये डामर फिर उखड़ जाए। यानी सिर्फ इन लोगों ने चेहरा चमकाने के लिए, मेकअप करने के लिए पैसे की बर्बादी करी है, जो आम जनता की गाड़ी कमाई का टैक्स का पैसे की बर्बादी कर रहे हैं। और रही बात इनके चुनाव लड़ने की, जो अभी इन्होंने बताया और साथ में इन लोगों ने बताया, दोनों की कथनी करनी में अंतर है। मैं तो समाज हित के लिए भी जो लोग हमको वोट बैंक समझते थे उनके खिलाफ इसीलिए खड़ा हुआ हूँ कि इन लोगों ने एक पक्ष हमको, एक सत्ता पक्ष हमको हमारा वोट बैंक नहीं मानता, दूसरा हमको हमारे जेब में मान के चलता है। इसीलिए इन जो लोग हमको मुट्ठी में समझते थे कि कुछ काम करें या नहीं करें, ये वोट हमको डालेंगे, हमको वोट करेंगे, या एक तबके को अपनी मुट्ठी में समझते थे। इसी कारण से आज बगावत हुई है। इसलिए कि इन्होंने आज तक सिर्फ समाज को भ्रमित करा, समाज के हित में कोई कार्य नहीं करा।
चलिए इस बात को लेकर हम दीपक जी से बात करेंगे। दीपक जी बताइए, अल्ताफ जी का आरोप है कि मुस्लिम समाज को एक बीजेपी मानती है कि हमारा वोटर नहीं है, कांग्रेस मानती है कि हमारे एक थोक वोटर हैं, इनको दिखाने के लिए उन्होंने निर्दलीय उम्मीदवारी का कार्य शुरू किया है। अब मुझे बताइए कि आप क्या कहना चाहोगे इसके ऊपर?
देखिए, ये बात सही है कि अल्ताफ आजाद जी ने आवेदन नहीं किया था पार्टी से, इसलिए पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया है। ये उनकी निजी राय थी कि वो निर्दलीय चुनाव लड़े। कहीं ना कहीं कांग्रेस का पूरा शहर समर्थन करता है। और रही बात बीजेपी की, तो अभी मेरे वरिष्ठ श्री परशुराम भाई ने बताया कि शहर में हमने पिछले 15 साल में बहुत काम किया। उन्हीं के पार्टी के 15 दिन पहले के भाई रवि ने यह बताया है कि मैं जिस वार्ड में अभी जा रहा हूँ वहाँ गड्ढे ही गड्ढे और कुछ काम नहीं हुआ। मतलब स्पष्ट यही है कि जो परशुराम जी कह रहे हैं कि हमने एक वार्ड में बहुत काम किया, शहर में बहुत काम किया, और वहीं रवि भाई उन्हीं के पार्टी के 15 दिन पहले थे, वो कह रहे कि वार्ड नहीं हुआ। मतलब यही निष्कर्ष यही निकल रहा है कि एक ही पार्टी के लोग बोल रहे हैं कि काम हुआ है और नहीं हुआ है। कहीं ना कहीं 15 साल में शहर का बहुत विनाश हुआ है। जहाँ तक देखा जाए तो खंडवा सना बिस्टान रोड को खंडवा रोड से जोड़ना चाहिए था, ताकि शहर में जो दबाव बना हो बाईपास के थ्रू जो है वो उसको डाइवर्ट कर सकते थे, और अपना खंडवा रोड को जो है सनावद रोड से जोड़ना चाहिए था, लेकिन कहीं से कहीं रोड नहीं जोड़ पाए। जैसा शहर 15 साल पहले था आज भी वैसा है। शहर के नागरिक बहुत परेशान है। सिर्फ जाके वोट मांगना और परिषद बनाना, उससे कुछ नहीं होता। इस बार की परिषद निश्चित रूप से इतनी अच्छी बनेगी कि शहर के नागरिकों को बहुत सारी मूलभूत सुविधाएं मिलेगी।
रंजीत भैया, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, रवि भाई ने भी आप पे इल्ज़ाम लगाया है कि कोई शहर में काम नहीं हुआ, फिर परिवारवाद की बात उन्होंने कही। अल्ताफ आजाद जी ने कहा है कि मुस्लिम को बीजेपी ने नकार दिया है पूरी तरीके से, कांग्रेस ने उन्हें सपोर्ट नहीं किया। क्या आप इसको क्या कहना होगा?
नहीं, मैं अल्ताफ भाई को जवाब दूंगा। पहले तो मुस्लिम को नकार दिया, ये गलत बात कह रहे हैं। जितने नगर में काम हुए हैं, अगर ये जो प्रधानमंत्री योजना को ले ले, आवास योजना, जितने मुसलमानों के मकान बने उतने हिंदुओं के, बहुत बड़ा कोई इसमें विकास नहीं।
आप प्रधानमंत्री आवास योजना को छोड़ के बात करें, ये केंद्र की योजना है,
और अरे आने आयुष्मान योजना, ये जो जितनी,
नगर में हुआ ना,
ये भी केंद्र की योजना है,
ये भी केंद्रीय, गरीब को अनाज देने का काम, वो तो आखिर केंद्र, सब केंद्र, आखिर केंद्र इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है, इम्प्लीमेंट कौन करेगा, हम ही करेंगे ना।
ये भी केंद्र की योजना है। अरे आपने हम अभी बात कर रहे हैं खरगोन शहर की।
और जो रोडों का मामला,
खरगोन शहर में किसी भी भारतीय जनता पार्टी
सबका साथ सबका विकास लेके बात करनी है।
भाई सबका जो हमारा मूल नारा है उसकी बात नहीं करेंगे, मूल नारे की।
ने किसी भी मुस्लिम कैंडिडेट को
हम पार्टी के मूल को छोड़ दें, हम यहाँ जड़ को पकड़ के हिलाते रह गया, वो नहीं कह रहे काम करेंगे तो नीचे आएगा कैसे पार्टी? आखिर पार्टी को नीचे लाना है।
हमारे इसमें धर्म का विरोध कोई है ही नहीं हमारा।
यहाँ थोड़ी कहा कि नगर पालिका खरगोन में भाजपा की थी तो मुसलमानों के मकान नहीं बने तो हम सिर्फ हिंदुओं को बनाएंगे, ऐसा किया क्या हमने? हमने एक एक मकान में एक एक गरीब का ध्यान रखा है, एक एक गरीब के घर में अनाज पहुँचे, उसको दवाई लगे, इंजेक्शन 2400 रुपये की इंजेक्शन।
फिर नगर पालिका चुनाव में क्यों नहीं ध्यान आएगा? मुस्लिम वार्डों से भी अपने हिंदू कैंडिडेट खड़े करें।
नहीं, देखो एक आवेदन नहीं आया पार्टी का भी, जैसे इनने कहा कि अल्ताफ आज़ाद का आवेदन नहीं आया, ऐसे हमारे पास कोई आवेदन नहीं आया।
एक आवेदन नहीं आया तो हमने लड़ाना था, इसलिए लड़ा है।
पार्टी अगर चुनाव लड़ रही है इतना तो स्वाभिमान रखती है कि पार्टी के पास लोग आए और अपना आवेदन दें।
कोई भी एक भी आवेदन नहीं है हमारे पास,
भाई आवेदन नहीं देंगे तो हम मन से घर जाके साहब आइए, इतनी हालत ख़राब नहीं है। हमारे कार्यकर्ता हैं और कार्यकर्ता लड़ रहे हैं और बहुत ताकत से लड़ रहे हैं, और वो भी उनमें से भी कई बंधु जीत के आएंगे। मुसलमान समाज में वैसा नहीं है, मुसलमान समाज भी स्वीकार कर रहा है और बहुत अच्छी तरह स्वीकार कर रहा है, बोहरा समाज स्वीकार कर रहा है। और ये जो है ना, बहुत सारे मैं सिर्फ पट्टी बंदी, वास्तव में सही कह रहा हूँ, जो स्थितियाँ हैं ना बहुत अलग हैं। मैं एक एक वार्ड में घूम रहा हूँ, कुछ वार्डों में जाना बाकी है चूँकि जनपद के और जिला पंचायत के चुनाव चल रहे हैं, उसमें भी हम बहुत बड़ी जीत लेकर आ रहे हैं और ये भी जीतेंगे हम। और ये इसलिए नहीं कि हमारे हमने काम किया, ये जो आप रोड देख लें वहाँ से लगा के वहाँ तक खरगोन ऐसा रात में चमकता हुआ दिखता है खरगोन ये।
निर्दलीय विधायक टाल ठोक रहे हैं, निर्दलीय प्रत्याशी आपस में कह रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे हमारी।
कहीं नहीं, दोस्त खत्म हो जाए कोई बात।
अरे वो तो बहुत
भाजपा
भाजपा का जो पक्का वोट होता है, परंपरागत वोट, वो कभी भी देश हित, राष्ट्रवाद और भारतीय जनता पार्टी को देख के वोट देता है।
अच्छी बात है, मुगालते लेना मुगालते पालना अच्छी बात है।
निर्दलीय कितना बड़ा भी खड़ा हो वो कभी भटकता नहीं है और उसको ये मालूम है कि इस बार का वोट कितना महत्वपूर्ण है। भारतीय जनता पार्टी को वोट देना इस बार क्यों महत्वपूर्ण है, ये हमारा भाजपा कार्यकर्ता समझता है।
आम जनता सब जीतेंगे।
इसलिए हमारे भाई भटके हुए हैं, अभी भटके हुए भटक के फिर हो सकता अब बस आएंगे, हम उनको स्वीकार करेंगे, वो बात अलग है। पर ये मान के चलिए कि कोई भी निर्दलीय भारतीय जनता पार्टी के जितने वार्डों में लड़ रहा है, एक भी निर्दलीय जीतेगा नहीं। और वही आखिरी में उनको एहसास होगा कि हमने गलती करी, हमने गलती करी।
मेरा परसराम भाई से आपसे एक प्रश्न है कि क्या कारण है कि आपने इस बार टिकट वितरण आपकी पार्टी में हुआ है और एक मंच के नीचे सब प्रत्याशी इकट्ठे नहीं हो पा रहे? इसके ठीक विपरीत हमारे विधायक रवि जोशी जी ने पूरे 30 के 30 32 पार्षदों का रोज एक ही मंच के नीचे जाके इकट्ठा हो रहे हैं और दिन भर की दिनचर्या तय होती है, अगले दिन क्या करना है। तो ऐसी क्या बात हुई कि आपके प्रत्याशी एक मंच के नीचे नहीं आ रहे हैं, क्या कारण है उसका?
राधा कुंज में 3 बैठकें हो गई, पूरे पार्षदों की 3 बड़ी बैठकें हो गई।
3 हो गई, 33 पार्षदों की 3 बड़ी बड़ी बैठकें हो गई और सब एक साथ आ रहे हैं और सब काम चल रहा है और एक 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 एक
एक दिन तो अलग अलग था, एक दिन 11 वार्ड से
रंजीत भाई से ये पूछना है, रंजीत भाई मेरे परम आदरणीय ये कह रहे हैं कि कोई ने आवेदन नहीं करा। पहले तो दीपक जी के सवाल का जवाब दूं कि जब मुझे कांग्रेस से लड़ना नहीं था तो मैं आवेदन क्यों करूं? अगर मुझे टिकट चाहिए होता तो मैं आवेदन करता। मुझे कांग्रेस की इस बार नीति नहीं स्पष्ट समझ में आई, इसलिए मैं निर्दलीय। रही बात, इन्होंने कहा कि बीजेपी से अल्पसंख्यक वार्ड, मुस्लिम बहुल वार्ड से आवेदन नहीं प्राप्त हुए। 25 नंबर से आवेदन था, 15 नंबर से आवेदन था। बाकी क्या मजबूरी रही कि खरगोन नगर पालिका में इन्होंने परहेज करा, सनावद और बड़वा नगर पालिका में परहेज नहीं करा मुस्लिम प्रत्याशी से, है ना। तो कहीं ना कहीं इस बार भाजपा की जो नीति थी वो खरगोन में मुस्लिम वार्ड में बाहरी प्रत्याशी उतार के चुनाव लड़वाया गया, जबकि भाजपा के लगभग 3 से 4 लोग आखिरी समय तक 22 तारीख तक उन्होंने सिम्बा। अच्छा, अगर ये कह रहे हैं आवेदन नहीं हुआ तो आप वो उठा के देख लें अपने शपथ पत्र वगैरह आवेदन कि वार्ड नंबर 25 से अब्दुल रहीम ने बीजेपी से नामांकन डाला या नहीं डाला, वार्ड नंबर 12 में नामांकन। तो जब अगर आवेदन नहीं करा है तो उन्होंने फिर बीजेपी से नामांकन क्यों दाखिल किया? तो ये इनकी एक सच्चाई नहीं है, इसलिए ये जो कह रहे हैं।
नहीं, कोई बीजेपी से आवेदन करने नहीं है, पार्टी जिसको तय करेगी उसको टिकट देगी।
इस बात को लेकर रंजीत जी से पूछेंगे। रंजीत जी बताइए।
मेरा मतलब है जैसे जिन्होंने आवेदन किए, आवेदन करना रवि जैसे ने, रवि जायसवाल ने किया, सबने किया। पार्टी ने जिनको टिकट देना था वो तय करने का काम पार्टी का फोरम का है, वो पार्टी फोरम ने तय किया। जिनको नहीं देना था नहीं दिया, जिनको देना दिया। अब उसमें यह है कि मुसलमान नहीं देना, इधर हिंदू नहीं देना, ऐसा नहीं है। हमको जो योग्य लगे, देखो एक तो क्या है, ये चुनाव होंगे नगर पालिका के पार्षद के चुनाव का अध्यक्ष बनेगा, एक एक कार्यकर्ता प्रमाणिक हो, एक एक कार्यकर्ता बाद में हमारी पूरी उस पर खरा उतरे, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण था कि हम उन लोगों को चुनाव लड़ाएं जो बाद में जीतने के बाद हमारी पार्टी के साथ एक साथ साथ खड़े रहे। इसलिए चुनाव टिकट उनको दिए जिनके प्रति हमारा विश्वास था। जहाँ जिन वार्डों में ज़्यादा प्रत्याशी थे वहाँ हमने निश्चित रूप से हमारी कुछ कमियाँ भी रहेंगी, हो सकता है किसको देना था नहीं दिया, पर 2-3 जब एक लेवल के कार्यकर्ता होंगे तो स्वाभाविक है कुछ लोगों के टिकट कटेंगे, कुछ कटेंगे, उसमें कोई उसमें नहीं, किसी के प्रति कोई भेदभाव नहीं। निश्चित रूप से कमियाँ हैं, कार्यकर्ता बहुत श्रेष्ठ हमारे पास बहुत बड़ी संख्या में थी, इस संख्या के बीच में निकालना 33 लोगों को बहुत बड़ी चुनौती थी। मैं 4 बजे रात तक हम लोग जग जग कर और रात भर प्रयास करके कोशिश की, फिर भी निर्दलियों के प्रति और बाद में बात करी कि इनसे भी आप अब हो गया जो कुछ हो गया, अब बैठ जाए, नहीं बैठे ठीक है, अब लड़े, चुनाव है, राजनीति में सबको अपना हक है विचार रखने का, जनता निर्णय करेगी और जनता के निर्णय को हम स्वीकार करेंगे और जनता जो निर्णय करेगी वो स्पष्ट है, कमल का फूल खिलेगा, खिलेगा, पक्का खिलेगा।
चलिए, तो ये थी हमारी टीम जिसने बात किया अभी खरगोन शहर के चुनाव को लेकर, जिसमें भाजपा, कांग्रेस, निर्दलीय शहर के वरिष्ठ पत्रकारों ने अपने अपने व्यू रखे। हम आपको इसी तरह आगे भी अलग अलग प्रोग्रामों के ज़रिए से आपको हम अलग अलग व्यू दिखाते रहेंगे, अलग अलग वार्डों में जाकर परिक्रमा के दिखाते रहेंगे। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हमारा चैनल खरगोन शहर के विजन प्लस चैनल 25 पर आप टीवी पर भी देख सकते हैं। तो हमें जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।